प्रसन संख्या 1 शूज दुवरा सीखने के समाकृतिवाद के प्रवर्तक थे शूज दुवरा सीखने को सुक्षम सिधान्त, सूज का सिधान्त या अंतरदृष्टी दौरा सीखना भी माना जाता है अंत्रद्रिष्टी यानिके अंत्रिक रूप में इन सीज़ को सीखना इसके लिए कोहलर ने सुल्तान नाम के चिम्बैंची पर प्रयोग किया था जिसकी वज़े से यह है विसव परसिद हुआ इस परशन का उत्र जो है वो कै यानि कि वर्थी मर कोफका और कोहलर ये बिल्कूल सही है ये तीनों के तीनों मनोविज्यानिक जो है वो जर्मनी से है परसन संख्या 2 एक बालक जिसकी मानसिक आयू 10 वर्ष है तथा काला कर्मिक आयू 10 वर्ष है उसकी बुद्धी लप्ती होगी तो बुद्धी लप्ती यानिके IQ जानने का सुत्र जो है वो हल ने दिया हुआ है यह सुत्तर है मानसिक आयू बटे में वास्त्विक आयू गुना सो यानिके 12 बटे 10 गुना सो उत्तर 120 आएगा और इस परसन के जो चार उत्तर दिये गए है उसमें गय उप्षन में 120 दिया गया है जो की 12 बटे 10 गुना सो जब इसको हम calculate करेंगे तो ये 120 आएगा यानिके option गय शिक्षा मनोविज्ञान है मानक विज्ञान अनुप्र्यूक्त विज्ञान विशुद विज्ञान या उप्रोक्त में से कोई नहीं तो इस प्रशन का जो उत्तर है वो B यानिके अनुप्र्यूक्त विज्ञान बिलकुल सही माना जाएगा क्योंके शिक्षा मनोविज्ञान में विज्ञानिक धंग से विभिन तरह के प्रयोग किये जाते हैं और जो के पूर्णत है विज्ञान पर अधारित होते हैं प्रसन संख्या चार मानव विकास परिणाम है आर्थिक कारकों का आर्थिक कारक यानिके धन से जुड़े हुए तो धन कम समाने या अधिक होने पर विकास होगा ऐसा कोई जुरूरी नहीं है वंशानुगत एम वातवणिय कारकों का तो ये उत्तर बिल्कुल सही है विक्ति का विकास उसके वंश के आधार पर और इसके साथ साथ वो जिस वातवण में जिस महोल में रह रहा है उन दोनों के आधार पर पूर्ण रूप से निर्मित होता है जबकि तीसरा उत्तर धार्मिक कारकों का तो धर्म के आधार पर भी विकास के बारे में कह पाना संभव नहीं है अभी प्रेरण कारकों का तो जो अभी प्रेरण कारक है अभी प्रेरणा जो है वो भी ज़्यादा लंबे समय तक नहीं प्रभावशाली रहती तो ऐसी प्रिस्थिती में इस प्रशन का जो उत्र है वो वन्शा नुगती ये वातावरणी ये कारक दोनों का स्यूक्त रूप जो है वो मानव विकास का बहुत ही अच्छा परिणाम माना जाता है पिछले कुछ सब्ता से हमारी टीम ओनलाइन एजुकेशन के रूप में ये वीडियो त्यार कर रही है और हमारा जो उदेश्य है वो प्रतेक उस विद्यार्थी को जो अरपीएसी की प्रिक्षा दे रहा है कुछ आसानी से और पीएसी द्वारा विगत वर्षों में लिये गए पर्षन पत्रों को अच्छे डंग से उत्रों के साथ समझाना है तो आप से एक निवेदन है कि आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें शेयर करें ताकि यह ज्यान सिर्फ आप तक ही सिमित ने रहे बलकि प्रतेक उस विद्यार्थी तक पहुँचे जो आरपीएसी फस्ट ग्रेड द्वारा आयुजित की जाने वाली प्र प्रसन संख्या पांच शिक्षा मनोविज्ञान संबंदित है अधिगम करता से यानिके सीखने वाला अधिगम प्रकिरिया जिस किरियात्मक रूप में सिखाया जाएगा अधिगम संस्थिती यानि अधिगम से जुड़ी हुई संस्थितियां और उप्रोक्त सभी तो इस प्रसन का जो उतर है वो उतर चार उप्रोक्त सभी बिल्कुल सही है प्रसन संख्या छे शरंकला अधिगम संबंदित है तो जो सरंकला अधिगम है वो उतर तीन यानि गैगनी से संबंदित है इस तरह कि जो प्रशन होंगे उनको प्रशनों को आपको इन प्रशनों को आप को उसी रूप में याद करना होगा जिस तरह के ये दिये हुए हैं शरंखला अधिगम संबंदित है गैगनी से किसोरा अवस्था बड़े दबाव एम तनाव तथा तुफानों एम संगर्ष की अवस्था है किसोरा अवस्था से संबंदित यह जो परिभाशा है RPSC द्वारा 2016 में स्कूल लेक्चरर के लिए जो परशन पत्रों का निर्मान किया था उसमें मनोविज्ञान के भाग में यह परिभाशा कई बार पूछी जा चुकी है यानि कि यह वो परशन है जो रिपीट हो चुका है तो इस परशन को आप अच्छे से याद कर लीजिए कि किसोरा अवस्था को दबाब तनाव तुफान और संगर्षों का काल कहा है यह कहा है स्टैनले फालने तो इस परशन का जो उत्तर है वो सी है परशन संख्या आठ मनोविज्ञान में व्यवहारवाद का परतिबादन करने वाले थे तो इस परशन का जो उत्तर है वो है जेबी वाटसन इन्ही के प्रयासों से 1913 में मनोविज्ञान में एक नए वाद व्यवहारवाद जो है उसकी शुरुवात मानी जाती है और ये परशन अक्सर आरपेसी द्वारा लिये गए विभिन प्रतिविता प्रिक्षा में पूछा गया है तो इस परशन को आप जरूर अच्छे से याद कर लें इस चित्र को ध्यान में रखते हुए आप इस बात को याद रखें कि अगर अब तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लें परसन संक्या नू सरजनात्मक्ता की विसेस्ता होती है सरजनात्मक्ता की विसेस्ता सरजनात्मक्ता यानिके कुछ सरजन करना कुछ नया निर्मान करना जो पहले से पूर्णते नवीन है विल्कुल नया है तो इसमें मोलिक्ता भी होती है, प्रवाशीलता भी होती है और इसके साथ साथ लचिलापन भी होता है इस वजे से इस प्रशन का जो उतर है वो गहय यानि के उपरोक्त सभी मोलिक्ता, प्रवाशीलता, लचिलापन तीनों ही उतर माने जाएंगे एडवांस और्गेनाइजर परति रूप जिन्हों ने दिया तो ये मनोविज्यानिक जो हैं वो आसु बेल है इन्हों ने एडवांस और्गेनाइजर परति रूप दिया यानिके उसका निर्मान किया तो इस तरह इस प्रशन का जो उत्तर है वो खै बिल्कुल सही है परसन संख्या 11 नवीन ग्यान की प्राप्ति होती है रटने से कभी भी नवीन ग्यान प्राप्त नहीं होता बलकि जो एक लीक चली आ रही है जो जितना जिस रूप में है उसको उतना ही रट लिया जाता है याद करिया जाता है, समझने का बिल्कुल भी प्रयास नहीं किया जाता ग्यान के स्थानांतरन से तो ग्यान के स्थानांतरन से भी नवीन ग्यान जो है वो प्राप्त नहीं होता है अनुबव यह नवीन अर्थ खोजने से किसी भी तरह का कुछ नया अनुबव ग्रहन करना या नवीन अर्थ की खोज करना दोनों ही आधार पर नवीन ग्यान की प्राप्ती होती है तो इसलिए इस प्रशन का जो उतर है वो गय बिल्कुल सही है जबकि चोथा उतर उपरोक्त में से कोई नहीं बिल्कुल भी सही नहीं है नवीन ग्यान की प्राप्ति तब ही होती है जब एक वेक्ति नई त्रह के अन्भव प्राप्त करता है और नवीन त्रह के अर्थ खोजता है तो ऐसी प्रिस्थिति में नवीन ग्यान की प्राप्ति होती है वरतमान में RPSC द्वारा जो प्रशन पूछे जा रही है उन प्रशनों में नहीं शब्द का ज़्यादा प्रियोग किया जा रहा है और यहां प्रशन या उसके दिये वे चार उत्रों को ध्यान पुरोक ने पढ़ने की वज़े से प्रशन का उत्तर आने के बावजूद भी अधिकतर प्रिक्षार्थी जो है वो गलत कर देते हैं इसलिए जब भी आप कोई प्रत्योगिता प्रिक्षा दो तो प्रशनों को और प्रशनों के दिये हुए चार संभावित उत्तरों को ध्यान पुरोक अराम से समझते हुए पड़े निमलिक्त में से कौन सा समवेगात्मक बुद्धी का तत्तव नहीं है समवेगों का प्रबंदन समय अभी प्रेरित करना दूसरों के समवेगों को पहचानना संजीवों में विभेदन करने की चमता रखना तो इस परशन का जो उत्तर है वो चोथा उत्तर संजीवों में विभेदन करने की चमता रखना बिल्कुल सही है परशन संख्या 13 विज्ञान और तकनीक से जुड़ा हुआ निमलिक्त में से कौन सी समप्रेशन सामगरी नहीं है छपी हुई सामगरी होती है ट्रांस्पेरेंसी होती है ओवरहेड प्रोजेक्टर अब यह जो ओवरहेड प्रोजेक्टर होता है यह एक तरह से इंस्टुमेंट के रूप में होता है ने के सामगरी के रूप में अर्थात यह एक साधन है और चोथा उत्तर ओडियो कैसट तो audio cassette जो है वो भी एक तरह से सामगरी के रूप में है जबकि यहाँ पुछा गया है कि संप्रेशन सामगरी नहीं है तो यहाँ जो गय उतर है overhead projector जिसके उपर कोई चीज रखी जाती है और फिर उसका reflection होकर के वही चितर हमें सामने दिवार पर दिखाया जाता है यह overhead projector होता ह तो overhead projector यहाँ एक तरह से एक मशीन है नहीं के संप्रेशन की सामगरी परसन संख्या 14 आतम संप्रेशन को कहते हैं आतम संप्रेशन को समुए संप्रेशन नहीं कहते जन संप्रेशन नहीं कहते और चोथा उतर जो है इन में से कोई यह तो हो ही नहीं सकता बलकि इसका जो उतर है वो तीसरे उत्तर के रूप में अंत्य व्यक्तिक संप्रेशन बिल्कुल सही है एक बार फिर इस चित्र को ध्यान में रखते हुए अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए परसन संख्या किरिया विदी नहीं है परतिगमन सहचर्या छतिपूर्ति और उद्मति करण तो आप इस चित्र को ध्यान में रखते हुए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए परसन संख्या सोला वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग की निमलिक परकार से के संचार में वर्गी किरित किया जा सकता है दर्शय एक तरफा यानिके जहां एक तरफा दिखाई देता है दर्शय सरवय एक तरफा दर्शय दिखाई देना सरवय यानि सुनना लेकिन एक तरफा दर्शय सरवय दो तरफा यानिके दिखाई भी देगा और सुनाई भी देगा और दो त संख्या सत्रा कंप्यूटर वाइरस है हाडवेर हाडवेर कंप्यूटर के वे भाग होते हैं जिने हाथ से चुआ जा सकता है जैसे मोनिटर कीबोर्ड माउस सीप्यू इतियादी ये कंप्यूटर के हाडवेर हैं यानि कठोर भाग हैं इने हाथ से चुआ जा सकता है जबकि सो इन software का प्रयोग करते हुए विभिन्त रहें के कारिये जो हैं, वो किये जा सकते हैं, नमबर तीन, bacteria, bacteria जो है वो computer से जुड़ा हुआ, कोई शब्द नहीं होता, तो ऐसी प्रस्थिती में इस person का जो उत्तर है वो software है, computer जो virus होता है, वो एक तरह से एक software होता है, जो इस रूप में बेज़त जाता है, कि सामने वाला उसे accept कर लेता है, और जैसे ही वो उसी पे click करता है, click करते ही उस software में कुछ इस तरह से त्यार किये हुए होते हैं, कि वो अपने आप system फाइलों में जुड़ जाते हैं, और वहाँ जुड़ने के बाद में system की जो फाइले होती हैं, उन्हें corrupt करना शुरू कर देते हैं, उन्हें उन फाइलों को cut करना या एक तरह से उन्हें तोड़ना मरोडना कह सकती हैं, करना शुरू कर देती हैं, जिसकी वजह से computer का जो system software होती हैं, वो सही डंग से नहीं चल पाते, और ऐसी प्रिस्तिती में एक बार computer के software जो होते हैं, वो खराब होने की वज़े से दुबारा डालने पड़ती हैं, तो computer virus जो है वो एक तरह से software है, प्रशन संख्या 18, सूचना संप्रेशन तकनीक में समलित है, ऑनलाइन सीखना, वैब अधारित सीखना, Eduset के माद्यम से सीखना, और चोथा उतर उप्रोक्त सभी, तो ये तीनों ही तरह से सूचना संप्रेशन तकनीक में सीखा जा सकता है, computer अगर थोड़ा बहुत चलाना आता है, तो उसके बाद बहुत से ऐसे courses हैं, जिने ओनलाइन रूप में हम सीख सकते हैं, इनी कोर्सों को वैब के अधार पर भी सीख सकते हैं, और इनी कोर्सों को Eduset के माद्यम से भी सीखाया जाता है, तो इसलिए इस प्रशन का जो उत्तर है वो चोथा यानि के उपरोग्त सभी बिल्कुल सही है, अधिगम करता यानि के विद्यार्थी या सिक्षार्थी, अधिगम करता व्यक्तिक विभिनताएं परदर्शित करते हैं, अतै सिक्षक को व्यक्तिक विभिनताएं यानि प्रतेक व्यक्ति दूसरे से बिल्कुल अलग होता है, यहां तक की दो जुडवाँ बच्चे जिनका जनम एक साथ हुआ हो वो भी व्यक्तिगत स्तर पर एक दूसरे से भिन हो सकते हैं रंग के रूप में, आकार के रूप में, सोचने समझने की शक्ति के रूप में, मानसिक और चिंतन स्तर पर तो ऐसी प्रिस्थिती में कक्षा के जो सभी बच्चे हैं समाने सी बात है कि वो अलग-अलग प्रिवार अलग-अलग छितर से होते हैं तो उनकी व्यक्तिगत विबिंता हर हालात में होती ही है तो ऐसी प्रिस्थिती में एक सिक्षक को करना चाहिए प्रिक्षाओं की संख्या बढ़ाना ये कोई सही अधार नहीं है कठोर अनुशाशन लागू करना ये भी कोई सही अधार नहीं है विविद अधिगम अनुभव उपलब्द कराने चाहिए ये बिल्कुल सही है क्यों क् कक्षा में पढ़ाने के दोरान विद्यार्थियों को अध्यापक अगर विविद परकार के यानि अलग अलग परकार के अधिगम अनुभव उपलब्द करवाएगा चाहिए वो पढ़ाने के दोरान बोड का प्रियोग करता है बोड पे कोई चितर बनाता है बोड पे कोई अनुबह होता है और कक्षा का प्रतेक पालक बहुत ही अच्छे डंग से सीखता है तो इस प्रशन का उतर गय बिल्कुल सही है प्रशन संख्या 20 शिक्षन का वह प्रतिमान जिसका सरवादिक प्रयोग भाशा वह व्याकर्ण शिक्षन हेतू उपयोगी है तो इस तरह के शिक बिल्कुल सही है प्रसन संख्या 21 में फिर एक प्रिभाशा के रूप में प्रशन पूछा गया है शिक्षन प्रकिरियाओं में पारस्परिक प्रभावों को समलित किया जाता है जिसमें दूसरे के व्यवहारिक छमताओं के विकास का लक्षय होता है प्रजातांत्रिक शिक दी गई है RPSC द्वारा आयुजित की जाने वाली विभिन शिक्षक बर्ति प्रिक्षाओं में स्कूल लेक्षरर के लिए जो पर्षन पत्र है उसमें करीबन 30 नंबर के मनोविज्यानिक वे सुचनायम तकनीक से जुड़े वे पर्षन होते हैं और इन 30 पर्षनों में अक्सर 2 या 3 पर्षन ऐसे पूछ लिए जाते हैं जो की प्रिभाशा से समन्दित होते हैं तो इसलिए अगर कोई भी परशन प्रिभासा से समंदित आता है तो उन प्रिभासा से समंदित परशनों को आप एक अलग नोट बुक पे नोट कर लें और जैसे ही आपको समय मिलता है कभी कबार उन प्रिभाशाओं को पढ़ते रहें ऐसी प्रस्तिती में ये प्रसन संख्या 22 जिन प्रतिक्रियाओं को सीखने के उपरांत संतूष्टी प्राप्त होती है उन्हें सीख लिया जाता है यह है अभ्यास का नियम तत्परता का नियम परभाव का नियम या सापिक्ष्था का नियम तो यह जो है एक तरह से संतूष्टी होना और संतूष्टी होने से इस चीज़ का एक तरह से परभाव नहीं पढ़ता है बलकि अभ्यास भी नहीं होता है बलकि ततपरता का नियम यहां लागू नहीं होता है इस परशन में एक परशन को फिर से पढ़ते हैं जिन परतिक्रियाओं को सीखने के उपरांत संतुष्टी प्राप्त होती है उन्हें सीख लिया जाता है तो किसी चीज़ को सीखने के बाद में अगर उससे संतुष्टी प्राप्त होगी तो संतुष्टी प्राप्त होना यानि के एक तरह से उस चीज़ का हमारे पे परभाव पढ़ना तो यहां परभाव का जो नियम है वो लागू होता है परभाव के नियम में जब हम किसी चीज से वेक्ति विशेज से किसी गटना वस्तु से प्रभावित होते हैं तो ऐसी प्रस्तिति में बालक उस चीज़ को अन्य विश्य वस्तु को सीखने की बजाए जल्दी से सीखता है आसानी से सीखता है और बहुत बड़ी अधंग से सीखता है और एक तरह से अध्यापक जब पढ़ाने के दोरान बच्चों को विद्यार्थियों को अभी प्रेरित करते हैं तो ये अभी प्रेरित करना भी एक तरह से बच्चों को परभावित करने के रूप में माना जाता है कक्षा मे पढ़ाने के दोरान किसी अच्छे विद्यार्थी का या किसी विद्यार्थी के अच्छे लेखन का या किसी विद्यार्थी के द्वारा किये गए अच्छे डंग से किये गए कार्या का जब बताया जाता है तो उस चीज़ का परभाव दूसरे विद्यार्थी पर भी पड़ करते हुए एक बार फिर आप हमारे इस यूट्यूब चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब कीजिए परसन संख्या 23 मनो विशलेशन का प्रतिपादन जिन्हों ने किया वे हैं तो मनो विशलेशन वाद की जब बात की जाती है तो इसमें सिग्मंड फ्राइड का नाम आता है इसलिए बाकी जो तीन ओप्षिन है वो यहां चर्चा नहीं की जा रही है क्योंकि मनो विशलेशन वाद अर्थार्थ सिग्मंड फ्राइड ये चीज आप याद रखो क्योंकि अक्सर इस तरह के जो प्रशन होती हैं किसी वाद का प्रति प्रेर्ण प्रबलन हास सिधान्त के परदाता है तो इस सिधान्त के जो परदाता है वो कलारक अल हल है इस तरह के प्रशनों को भी आप किसी नोटपुक पर एक बार लिख लें प्रेर्ण प्रेर्ण प्रबलन हास यानिके कलारक अल हल प्रेर्णा, प्रबलन, हास यनके कलारक, एल, हल परसन संख्या 25 निमन लिख्ट में से कौन सा कथन सही है सिक्षण उदेशय एं सेक्षिक उदेशय दोनु समान है सिक्षण उदेशय सेक्षिक उदेशय में अंतर निहित है सेक्षिक उदेशय जैसा कुछ नहीं शिक्षण उदेश्य की प्रकरती विस्तरित होती है तो अगर इस प्रशन के चारों उत्रों को ध्यान से पढ़ा जाए तो शिक्षण उदेश्य और शिक्षिक उदेश्य दोनों समाने सी बात है लेकिन जो दूसरा ओप्षन है यानि के खै शिक्षण उदेशय शेक्षिक उदेशय में अंतर निहीत है यह इस प्रशन का उतर बिल्कुल सही है प्रशन संख्या 26 शिक्षण प्रतिमान के तत्व है लक्षय वै उदेशय उदेशय वै सरंचना सामाजिक प्रणाली एम मुल्यांकन तो अगर इन तीनों ही उतरों को ध्यान से पड़ा जाए तो ये तीनों ही उतर जो है वो शिक्षण प्रतिमान के तत्व माने जाते हैं होते हैं तो ऐसी प्रश्थिति में इस प्रशन का उतर गय उप्रोक्त सभी बिल्कुल सही है प्रशन संख्यस ताइस सही जोडे का चैन कीजिए गलेशर कंप्यूटर आधारित शिक्षण प्रतिमान सुकरात निस्प्राप्ती शिक्षण प्रतिमान फ्लेंडर बुन्यादी शिक्षण प्रतिमान आसुबेल अग्रिम व्यवस्थापक शिक्षण प्रतिमान तो इस प्रशन का जो उत्र है वो भाग, घै यानि कि जो चोथा उत्र है वो बिल्कुल सही है आसु बैल ने अग्रिम, व्यवस्थापक, शिक्षन, परतिमान जो है उसके बारे में बताया या इसे प्रिस्थापित किया प्रसन संख्या 28, शिक्षन कक्षा कक्ष में प्रियास करता है, शिक्षन यानि कि पढ़ाना विद्यार्थियों को अन्बो परदान करने का बिल्कुल सही है, विद्यार्थियों को चिंतन का अवसर देने का ये भी बिल्कुल सही है विद्यार्थियों को सहाइक अधिगम वातवन देने का ये भी बिल्कुल सही है यानि के सिक्षन की प्रकिरिया में उप्रोक्त तिनो बिंदू जो है वो समान रूप से समाई हुए होते हैं तो ऐसी प्रस्थिती में ये तीनों के तीनों उत्तर जो है वो बिल्कुल सही है इसलिए इस प्रशन का जो उत्तर है वो चोथे उत्तर के रूप में यानि के उपरोक्त सभी जो है वो बिल्कुल सही माना जाएगा प्रशन संख्या 29 निमन लिखित में से कौन सा युगम सही नहीं है वाटसन व्यवहारबाद वाटसन ने 1913 में व्यवहारबाद की सुरुवाद की जोन ड्यूई सरंचनावाद यह उत्तर जो है वो सही नहीं है जीन प्याजे जीन प्याजा ने संग्यानात्मक विकास पर या संग्यानात्मक पर बहुत अच्छा काम किया है वर्दी मर जो है वो गेस्टालवादी है तो इस तरह इस प्रशन में जो उत्तर है वो जोन ड्यूई सरंचनावाद यह सही नहीं है अन्तिम प्रशन प्रसन संक्या 30 मानसिक स्वास्थय का लक्षन नहीं है सहन सीलता सहन सीलता अच्छे मानसिक स्वास्थय का लक्षन होता है सामन जिस्य की योगेता अच्छे समायोजन या सामन जिस्य की योगेता भी अच्छे मानसिक स्वास्थय का लक्षन होती है आतम विश्वास यानि खुद पर समय पर विश्वास जो होता है वो भी अच्छे मानसिक स्वास्थे का लक्षन माना जाता है या इस प्रशन का उतर चोथा जो है वो माना जाएगा क्योंकि एपरिपकवता एपरिपकवता जो होती है वो मानसिक स्वास्थे के लक्षन के अंत्रगत नहीं माना जाता बलकि जो एक तरह से मांसिक रूप से ऐस्वस्थ होते हैं वही एक तरह से ऐपरीपकव होते हैं प्रिये विद्यार्थियो इस चैनल पर हमारी एक पूरी टीम काम कर रही है और इस चैनल को किस तरह और अधिक बहतर और बड़िया बनाया जाए इसके लिए हम प्रयास कर रहे हैं इस समंद में अगर आपके कोई भी सुझाव है तो वे सभी सुझाव आप हमें कोमेंट बॉक्स के मादिम से दे सकते हैं आपके द्वारा दिया गया मोटिवेशन हमारे लिए बहुमूल्य है आप जिस भी तरह के सुझाव देंगे उन सुझावों को हर हालात में कार्या करने के लिए या उन सुझावों के आधार पर इस सिक्षन प्रकिरिया को अच्छा बनाने के ज़्यादा से ज़्यादा प्रयास किये जाएंगे लेकिन आप से एक निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और यह ग्यान प्रतेक उस विद्यार्थी तक पहुँचे जो के RPSC द्वारा आयुजित की जाने वाली फर्स्ट ग्रेड की प्रतियोगिता प्रिक्षा देने वाला है तो आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेर कीजिए धन्यवाद